मदोरमा गंजिस्टेत गीता भवन के सत्संग सभाग्रह में नमस्षिवाय मिशन ट्रस्ट शिव कोठी उमकारिश्वर के संस्थापक एबं एक रोटी बाबाजी के नाम से प्रख्यात स्वामी शिवोहम भारती के मुखारविंद से 16-24 सितंबर तक शिव महापुरान की तत् अधिका बिलवपत्र के उत्पत्ति एवं उसका महत्व तथा रुद्राक्ष के उत्पत्ति एवं महत्ववदियुताओं के बारे में विस्तार से बताया महराश्री ने कहा कि शिवलिंग पर ओम नमस्षिवाय का जापकर एक बिलवपत्र चढ़ाने से 1000 कमल पुष्प मैंने तपश्या जो किया उसी शमय काम दे मुझे तपश्या से ब्यप्त करने के लिए आया ना पर निश्पलों के वापस आ गया तो भगवान में काम के उपर विजय हासिल करने आओं भगवान मुष्पला करके लिए नारत तुम भगवान विश्पलों का महान भगतो कि तुम्हारे लिए कौन से बड़ी बात है पर ऐसी चिपा के रखा जाता है ऐसा मत बलो और बिशिश कर भगवान विश्पलों के सामने तो बोलना ही पर कहते हैं उतावला क्या न करे प्रमाजी ने भी मना क्या कि एशे शित्यों जिनको गोपनिये रखा जाते हैं फिर नहीं चल पड़े भगवान मिश्पलों के पास भगवान मिश्पलों को प्रणाम किये तो भगवान मिश्पलों ने पूचा क्यों नारत क्या वाद है बड़ा खुस नजर आ रहे हो तो बहुआन के बात सुन करके नारा जी करते हैं, बहुआन मैंने काम के उपर विजय कर दिया। और मैं जब तपश्या करा था हम प्रम्मस्मी के उपर निन्निमेश चित्त का प्रवेश किया। उशी समय कामदीब का प्रयास घर्थ हो गया। उशको डड़ लगा, कामदीब को बुलाया, बला ही मित्र, नार्थ महां तपश्या कर रहे हैं, कहीं उसके मन में ऐसा न हो कि उम्मेरा यहाँ सिंगासल को चिल ले, तुम जाओ उनको पतप्रस्ट कर, चल बड़ा काम दे, और संपुन्न सबक्रसक्ति और सामठ्य को बिन्यो करके भी नार्थ के तपश्या को डगानी सका, डिगानी सका। नार्थ जी, निर्बिग न अतपश्या का संपादन किये, जब तपाश्या समाफ तो हुई, जब जागी पाई है जगत में आए, उनको मालुम हुआ कि काम दे, मेरा अतपश्या भगन कर निकले आया था, वह असमाफ तो करके चला गया वापस। आंकार का अंकुरोद गमवा, उनके मन में चन्पड़े प्रम्हाजी के पास। सबसे पहले चन्पड़े रुद्रदेव के पास। रुद्रदेव भगवान नारथ जी के बड़े भाई लगते हैं। कि भगवान के पहते के आज्या के अनुशार, भुसना के अनुशार, भगवान शीव ने जब अवधार लिया। ब्रम्हाजी के भुखुटी से ही उनका जन्मववादा, अवधार वधार, इसलिए ब्रम्ह पोत्र रुद्रदेव भी कहते हैं। इसलिए रुद्रदेव को नारत का बड़ा भाई भी माना जाता है। जाकि रुद्रदेव के पास जब पहुंचे कैलास में, रुद्रदेव ने सतकार किया बोले, नारत की मर्तम आगाता है, क्या तक्रीब है, केज़े गुंगाम क्या आगे तो, कहां कहां गुमें। आयोजन समीती के प्रमुख महेश कुपता ने बताया कि कथा का समय प्रति दिन दो पहल दो से शाम साड़े छे बज़े तक रहेगा, वहीं प्रति दिन सुबह दस बज़े से दिवंगत पित्रों के मोक्ष का अनुष्ठान भी विद्वान आचारियों के निर्देशन में स बड़ी सुपारी जनेव, जूडा तथा 250 ग्राम चावल लेकर एक साधे कागस पर दिवंगत पित्रों के नाम, गोत्र एवं उनकी निर्वान तिथी लिकर गीता भवन में मोहन शर्मा से संपरके कर सकते हैं उन्होंने कल तो वेदों का विभाजन बतलाया, पुराणों पर बतलाया और सहीताओं पर बतलाया आज जो ये प्रारम हुआ है तो आज उन्होंने प्रमा विष्णु जी, महेश जी ये तीनों हैं इनकी किस प्रकार से पुजा करना चाहिए और उनको याद करने से कैसे दुख दूर होते हैं, शुक पराप्त होता है, अभी जो चल रहा है वो उनूने बिलवपत्र की महत्ता पुरी बतलाई है, बड़े विस्टार के साथ में, बिलवपत्र किस प्रकार से उसका जनम हुआ, बिलवपत्र को शीवजी पर कैसी चढ़ा के खिए रूध राग कुल चौदा प्रकार के होते हैं को उन कोंसे चौदा प्रकार होते है एक मूइ दो मूइक तीन मूइ ऐसा फिर इंकंव देवता कोują ने एक के देवता कारथी जिएは एक के सिमय जी जी और परवती जिए इस प्रकार